हाई टिकट प्राइस भी हो और प्रॉफिट मार्जिन भी हाई हो और स्टॉक रखना ना पड़े, क्लाइंट बहुत बेहतर हो, इससे बढ़िया business क्या होगा। एक ही प्रोजेक्ट में हमने पांच पांच छह छह करोड़ का काम किया हुआ है। इंडस्ट्री आपको 10 साल, 20 साल, 30 साल, 50 साल तक अच्छा business करके देगी। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारा फ्रेंचाइजी नेटवर्क और Dealership नेटवर्क है। फ्रेंड्स, मुझे बड़ा दुख होता है जब मैं स्पीकर्स की बात को सुनता हूं, देखता हूं कि वो अपने आ, नाम के साथ में business कोच लिखते हैं और business कोच लिखने के बावजूद भी उनको एक्चुअल business की प्रॉब्लम और उनका सॉल्यूशन नहीं पता होता। क्यों? क्योंकि उन्होंने प्रैक्टिकल नॉलेज की नहीं होती। Most of the time India जैसे देश में 98% motivational speaker, business coach, business consultant practically business नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो कई बार आपको वो चीज डिलीवर नहीं कर पाते जो आपको वास्तविकता में चाहिए होती है। मतलब business की बेसिक प्रॉब्लम्स क्या है, business की एडवांस प्रॉब्लम्स क्या है, business की प्रॉब्लम्स का रियल सॉल्यूशन क्या है, ये किसी किताब में नहीं लिखा हुआ। इसीलिए जरूरत होती है ऐसे व्यक्ति के साथ मिलकर business को समझने की जिसने अपनी लाइफ में प्रैक्टिकल business किया हो। और मैं आप लोगों को आमंत्रित भी करता हूं, आप मेरी कंपनी में आए, मेरे शोरूम्स को देखें, मेरे शोरूम सेटअप के साथ देखने के बाद आपको ये समझ में आएगा कि yes, doctor Amit Maheshwari real life में business कर रहे हैं और business से संबंधित Videos ही हमारे लिए लेकर आते हैं। आज हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं, how to select highly profitable business. Friends, किसी भी business का सिलेक्शन करते समय ना लाइफ में हमें ये जरूर देखना चाहिए कि क्या वो business, क्या वो इंडस्ट्री, क्या वो प्रोडक्ट, क्या वो सर्विस हमें भविष्य में आगे बढ़ने की संभावनाएं देती है। और यदि आपको लगता है कि भविष्य में आगे बढ़ने की संभावनाएं नहीं है, मतलब ये इंडस्ट्री तो खत्म होने वाली है, तो ऐसी इंडस्ट्री में इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि आपका ब्राइट फ्यूचर नहीं होगा। बहुत सारे लोग एक इंडस्ट्री में आते हैं और केवल इसलिए छोड़ देते हैं क्योंकि वो आने वाले समय वो इंडस्ट्री ऑब्सोलेट हो जाती है, आउट ऑफ मार्केट हो जाती है। तो ध्यान रखिए, अगर आप किसी भी business का सिलेक्शन करने जा रहे हैं या आप एक स्टार्टअप करने जा रहे हैं या एग्जिस्टिंग business कर रहे हैं और आपको अंदाजा है कि कितने समय में मेरी इंडस्ट्री कोलैप्स कर जाएगी, तो सही समय पर आप सही business का चयन कर लें ताकि आप भी इंडस्ट्री के साथ साथ तेजी से ग्रो होते रहें। अब किसी भी business का सिलेक्शन करते समय हमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें उसमें चेक करनी चाहिए जिसकी वजह से हमें निर्धारित कर सकें कि भाई ये इंडस्ट्री मेरे लिए बहुत बेस्ट है। तो how to select highly profitable business, उसमें 8 ऐसे एलिमेंट्स हैं कि अगर किसी भी business में ये आठों एलिमेंट मुझे मिल जाएं तो वो business और वो इंडस्ट्री मेरे लिए बहुत बेस्ट होगी। सबसे पहला है जीरो स्टॉक। फ्रेंड्स, कुछ साल पहले ना ये कहा जाता था कि स्टॉक is money, मतलब जितना मटेरियल मेरे गोडाउन में भरा हुआ है ना वो सब मेरे लिए मनी है। और समय समय के अनुसार सोचने की क्षमता और योग्यता बदल जाती है।
कुछ समय बाद ये रियलाइज हुआ कि भाई स्टॉक तो मेरे लिए मनी है ही नहीं, क्योंकि इतना स्टॉक तो मेरे पास हमेशा रहना है, इसका मतलब इतना पैसा तो मेरा हमेशा ब्लॉक रहना है। और कहते हैं कि स्टॉक की वैल्यू बढ़ रही है तो कौन सा मुझे सारा स्टॉक बेचकर पैसा कैश कर लेना है, नहीं ना। इसका मतलब stock is not a money, stock is a reserved money या ब्लॉक्ड मनी जिसका मैं इस्तेमाल नहीं कर पाऊंगा। तो नया सेगमेंट आया क्या, जीरो स्टॉक इज मनी. अगर आपके पास स्टॉक नहीं है और आपका वेंडर सही तरीके से सही समय पर आपको मेटल सप्लाई देता है तो उस पैसे को जो स्टॉक में आपने डेड किया था उसको ठीक तरीके से यूटिलाइज करके आप business को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं। तो जीरो स्टॉक इज मनी का कॉन्सेप्ट सेकंड कॉन्सेप्ट आया और आज के समय पर सबसे हिट कॉन्सेप्ट है। तो आपको ये देखना है कि किसी भी business का सिलेक्शन आप कर रहे हैं वहां पर जीरो स्टॉक अगर है, मतलब आपको स्टॉक मेंटेन नहीं करना, स्टॉक में पैसा लगा के नहीं रखना, पैसा ब्लॉक नहीं करना, रिजर्व नहीं करना, तो वो इंडस्ट्री आपके लिए बहुत बेस्ट है। आज बहुत सारी इंडस्ट्री के बारे में आपको बताऊंगा और एक ऐसे बिजनेस अपॉर्चुनिटी के बारे में बताऊंगा जो आपको सोचने का तरीका बिल्कुल बदल के रख देगा कि भाई ये इंडस्ट्री मेरे लिए बहुत बढ़िया है। तो जीरो स्टॉक बेस्ड business है तो बहुत अच्छा business है। नेक्स्ट, प्री सेल टेक्निक। आज बहुत सारे business ऐसे हैं जहां पर स्टॉक तो आपको करना ही नहीं है, लेकिन रिटेल या होलसेल करने के लिए भी माल आपको अपने पास रखना नहीं है। वहां पर क्या होगा, make to order based concept है। अब मेक टू ऑर्डर का मतलब होता है कि पहले आप चीजों को बेच देंगे, उसकी टू डी उसकी थ्री डी डिजाइन के आधार पर या उसके एक प्रपोज्ड प्लान के आधार पर, और बाद में जब ऑर्डर का अमाउंट मिल जाएगा तब आप उसको प्रोड्यूस करेंगे। मतलब पहले बेचेंगे बाद में बनाएंगे। ऐसी अवस्था में हमेशा आपके पास लिक्विडिटी रहती है और कभी भी पैसे की प्रॉब्लम आपके सामने नहीं आती। तो आपको ऐसे business का सिलेक्शन करना चाहिए जहां पर प्री सेल टेक्निक लगती हो, मतलब बेचा माल पहले जाता है और बनाया उसके बाद में जाता है। नेक्स्ट, हाई प्राइस टिकट। आपको ऐसे business का सिलेक्शन करना चाहिए जिसमें आपके प्रोडक्ट का प्राइस बहुत हाई हो, मतलब वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट वो हाई हो, जैसे एक लाख, दो लाख, पांच लाख, दस लाख, बीस लाख, पचास लाख, एक करोड़ तक का प्रोडक्ट। ऐसे केस में अगर आपको सेल्स के लिए पहले माल बनाना भी नहीं है, टिकट प्राइस भी हाई है, तो बड़ा अमाउंट भी आपको एडवांस में आने वाला है, है ना। तो आपको हाई प्राइस टिकट का सिलेक्शन करना चाहिए, क्योंकि कई बार ये देखा गया है कि रेशियो ऑफ प्रॉफिट कम होने के बावजूद भी हाई प्राइस टिकट में मार्जिन बड़ा हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, आपका प्रोडक्ट पचास लाख रुपए का है और आपका प्रॉफिट केवल टेन परसेंट है, तो यहां पर आपका प्रॉफिट कितना हुआ, पांच लाख रुपए। अगर मान लीजिए आपके प्रोडक्ट का प्राइस ही दस रुपए है और वहां पर आपको दस परसेंट मार्जिन है, तो आपका प्रॉफिट कितना हुआ, एक रुपया। अगर आपको एक लाख रुपए चाहिए तो एक लाख प्रोडक्ट की आपको सेल करनी पड़ेगी। मतलब प्राइस टिकट जितना छोटा होगा उतना ज्यादा वॉल्यूम पर काम करने में आपको मिलने वाला प्रॉफिट बड़ा होगा। लेकिन जहां पर प्राइस टिकट बहुत हाई है वहां आप आसानी से हाई टिकट प्राइस के साथ एक अच्छे प्रॉफिटेबिलिटी के साथ business को तेजी से आगे बढ़ा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो बात होनी चाहिए वो क्या, H N I clients. Friends, दो तरह के प्रोडक्ट हैं, एक जरूरत वाले जो एक मध्यम वर्गीय परिवार या लोअर जो कम्युनिटी है उसके लिए बनाया जाता है, और एक प्रोडक्ट होता है जो हाई एंड क्लाइंट के लिए बनाया जाता है, हाई नेटवर्क इनकम क्लाइंट। ऐसे क्लाइंट जिनकी इनकम बहुत हाई है, मतलब वीआईपी, वीवीआईपी या प्रीमियम सेगमेंट के जो क्लाइंट हैं उनके लिए प्रोडक्ट बनाया जा रहा है। अगर आप ऐसा प्रोडक्ट सिलेक्ट करते हैं तो भी बहुत बढ़िया होगा, क्योंकि एच एन आई जो होते हैं ना वो प्राइस के बारे में, डिस्काउंट के बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करते हैं, तो अच्छे से वो डील करते हैं, है ना। उसके बाद high profit margin. Friends, high ticket price भी हो और प्रॉफिट मार्जिन भी हाई हो और स्टॉक रखना ना पड़े, क्लाइंट बहुत बेहतर हो, इससे बढ़िया business क्या होगा। तो आपको ये देखना है कि हाई प्रॉफिट मार्जिन हो, दस परसेंट तो कहते हैं ना हक ईमान का प्रॉफिट होता ही है, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, सौ परसेंट तक का मार्जिन हो। ऐसे बहुत सारे business हैं जिसमें सौ छोड़िए हजार परसेंट तक का भी मार्जिन है, पर अब लोग कमेंट करने लग जाएंगे सर हमें बता दो कौन सा हजार परसेंट का। अरे आप पचास परसेंट के मार्जिन तक के business को भी कर लेना तो वो भी आपके लिए बहुत बेहतर होगा, जहां पर प्राइस टिकट बहुत हाई हो। उसके बाद solution of a common problem. आप कोई ऐसी कॉमन प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो जिसकी जरूरत लोगों को रहने ही रहने वाली है, तो भी समझ लीजिए आपने सही business का सिलेक्शन किया। उसके बाद लो कंपटीशन। फ्रेंड्स, जहां पर एच एन आई क्लाइंट होते हैं, बड़ा इन्वेस्टमेंट सेटअप लगा हुआ होता है, वहां पर कई बार लो कंपटीशन होता है। क्यों? क्योंकि वहां पर एक एंट्री बैरियर लगा होता है कि हर व्यक्ति उस business में घुस नहीं सकता। उसको business का सेटअप करने में बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट लगानी पड़ती है, बहुत सा सिस्टम डेवलप करना पड़ता है, बहुत एडवांस तरीके के इक्विपमेंट्स एंड गैजेट्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो आपको देखना है कि ऐसी इंडस्ट्री का सिलेक्शन आप करें जिसमें कंपटीशन बहुत लो हो। अगर कंपटीशन लो होगा तो आसानी से छोटे लोग उसमें घुस नहीं पाएंगे, और घुस नहीं पाएंगे तो व्यापार अच्छे प्रॉफिटेबिलिटी के साथ आगे बढ़ेगा। उसके बाद फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी। मैं कहता हूं एक business में सारे पॉइंट्स हैं लेकिन फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी नहीं है और वो इंडस्ट्री अगले तीन साल में खत्म हो जाएगी, तो मेरा आपको सजेशन है ऐसी इंडस्ट्री में जाना ही नहीं चाहिए। आपको जाना ही ऐसी इंडस्ट्री में चाहिए जिसमें भविष्य में आगे बढ़ने की संभावनाएं अपार हैं। अगर आगे बढ़ने की अपार संभावनाएं हैं तो वो इंडस्ट्री आपको दस साल, बीस साल, तीस साल, पचास साल तक अच्छा business करके देगी और आप आने वाली जनरेशन को वो business ट्रांसफर भी कर पाएंगे। बहुत सारे लोग business का सिलेक्शन करते समय यही देखते हैं क्या वो business मैं इतना बड़ा कर दूं कि आने वाली जनरेशन संभाले। उसके लिए जरूरत है फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी वहां होनी चाहिए। अगर फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी है ही नहीं तो कितना भी अच्छा प्रॉफिट हो, एक समय बाद वो business बंद हो जाना है। तो ऐसा काम करना ही नहीं चाहिए। तो ये आठ एलिमेंट हैं वो जिस भी business में होंगे वो हाईली प्रॉफिटेबल होने के साथ साथ ग्रोथ की पॉसिबिलिटी में ज्यादा होगा और ऐसा business आपको जरूर करना चाहिए। ऐसी एक इंडस्ट्री के बारे में आपको बताने वाला हूं और वो इंडस्ट्री है लाइफस्टाइल इंडस्ट्री। फ्रेंड्स, कहते हैं ना कि लाइफस्टाइल का मतलब लोग मॉडर्न की बात कर रहे हैं, एडवांस की बात कर रहे हैं, जहां पर अच्छे अच्छे फीचर्स की बात कर रहे हैं, जहां पर अच्छी फैसिलिटीज की बात कर रहे हैं। तो लाइफस्टाइल इंडस्ट्री ऐसी इंडस्ट्री है जहां पर अगर आप काम करते हैं तो आप आसानी से उन आठों एलिमेंट्स को इस एक business में ही पाते हैं। तो यही business मैं आपको बताने वाला हूं। आप अगर देखें आपके चारों तरफ नया कंस्ट्रक्शन चल रहा है या रिनोवेशन हो रहा है। फ्रेंड्स, प्रकृति का एक नियम है, जहां पर कुछ नहीं बना हुआ वहां लगातार बनता रहेगा और जहां पर कुछ बना हुआ है वो लगातार रिनोवेट होता रहेगा। इसका मतलब आप ऐसी इंडस्ट्री का सिलेक्शन करें जहां पर निरंतर काम चलता रहे। क्या कभी आपने अज्यूम किया कि भारतवर्ष में एक साथ सारा कंस्ट्रक्शन बंद हो जाए?
या कई सालों तक कंस्ट्रक्शन ना हो रहा हो, ऐसा कभी संभव ही नहीं है, क्योंकि पॉपुलेशन डेली बढ़ रही है और पॉपुलेशन के आधार पर नई नई चीज़ों की जरूरत पड़ती रहती है। तो हम जो बात कर रहे हैं वो लाइफस्टाइल इंडस्ट्री के बारे में बात कर रहे हैं। अगर आप देखें, आपके चारों तरफ कंस्ट्रक्शन चल रहा है, घर बन रहे हैं, मकान बन रहे हैं, कोठी बन रहे हैं, फ्लैट बन रहे हैं, विलास बन रहे हैं, फार्म हाउसेज बन रहे हैं, बंगलोज बन रहे हैं, फ्लोर्स बन रहे हैं। आजकल तो क्या है कि प्रॉपर्टी की कीमत बहुत अधिक हो गई है, तो लोग एक ही लैंड पर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाकर उनको फ्लोर वाइज बेच रहे हैं। कहने का मतलब इस इंडस्ट्री में आगे बढ़ने की अपार संभावनाएं हैं। कंस्ट्रक्शन और इनोवेशन होने की वजह से इन सभी चीजों की जरूरत लगातार बढ़ती जा रही है। और जब भी कंस्ट्रक्शन होगा, घर, मकान, कोठी, flat, villa, farm house, bungalow, flat, कुछ भी बनेगा, फ्लोर कुछ भी बनेगा, आपको सबसे ज्यादा जरूरत होगी इनसे संबंधित रिलेटेड बिजनेसेस की, जैसे कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड business, सीमेंट इंडस्ट्री से रिलेटेड business, फिर आपका स्टील आयरन से रिलेटेड business, कंक्रीट से रिलेटेड business, इसके अलावा इंटीरियर से रिलेटेड business, हार्डवेयर से रिलेटेड business, हार्डवेयर के बाद में सैनिटरी से रिलेटेड business, फिर इंटीरियर के अलावा और बहुत सारे ऐसे पैरामीटर्स हैं जो इसी इंडस्ट्री को सपोर्ट करते हैं। तो ये सारे business तेजी से बढ़ने वाले हैं। इसी में से एक business की बात मैं कर रहा हूं कि अगर आप घर बना रहे हैं, मकान बना रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो आपको किचन चाहिए, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई घर और वहां किचन ना हो। किचन की जरूरत होगी, वैनिटी की जरूरत होगी, वार्डरोब की जरूरत होगी, स्टोरेज कैबिनेट की जरूरत होगी, स्टील इंटीरियर की जरूरत होगी। और एक ऐसी कंपनी जो इन सभी कामों को करती हो, उसके साथ जुड़कर आप भी अपार संभावनाओं में आगे बढ़ सकते हैं। तो ये कंपनी क्या है? ये कंपनी है मेटास लाइफस्टाइल, जो कंपनी नेम है मेटास ओवरसीज लिमिटेड और ब्रांड नेम है मेटास लाइफस्टाइल, जहां पर हम आपको एक अपॉर्चुनिटी देते हैं। क्या आप हमारे साथ मिलकर एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी शोरूम अगर खोलते हैं, आज पूरे भारतवर्ष में हमारा फ्रेंचाइजी नेटवर्क है, तो आप एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी शोरूम अगर खोलते हैं तो आपको जगह चाहिए 2000 से 3000 स्क्वायर फीट और इन्वेस्टमेंट आता है 60 से 70 लाख रुपए। ये कोई स्टॉक का पैसा नहीं है, ये जो इन्वेस्टमेंट है वो डिस्प्ले शोरूम का है। जैसे आप किसी भी लग्जरी ब्रांड के शोरूम में जाते हैं, आप देखते हैं बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, बहुत अच्छे डिस्प्लेज लगे हुए हैं और डिस्प्लेज के आधार पर डिजाइनिंग होती है और प्रोडक्ट में डील होती है। तो यहाँ पर जो हमारा एरिया रिक्वायर्ड है 2000 से 3000 स्क्वायर फीट, 60 से 70 लाख रुपए में business शुरू होता है, जिसमें kitchen, vanity, wardrobe, steel interior, storage cabinets और स्टील इंटीरियर से संबंधित बहुत सारे अलग अलग प्रोडक्ट्स हम लोग यहाँ पर डील करते हैं। और सारे के सारे प्रोडक्ट मेक टू ऑर्डर होते हैं। कंज्यूमर आता है, शोरूम देखता है, पसंद करता है, पसंद करने के बाद थ्री डी डिजाइन बनवाता है, मतलब कंप्यूटराइज डिजाइन बनवाता है, और डिजाइन बनने के बाद वो सबसे पहले एडवांस देता है, तब हम प्रोडक्शन करते हैं। तो ये इंप्लीमेंटेशन भी हो गया कि स्टॉक नहीं लगेगा, एडवांस पेमेंट देता है तो प्री सेल का कॉन्सेप्ट भी हो गया। फाइन। अगर आप इतना बड़ा शोरूम एरिया नहीं रख पाते हैं या नहीं खोल पाते हैं तो आपके पास दूसरा ऑप्शन भी है, आप फ्रेंचाइजी शोरूम ले सकते हैं। और इस फ्रेंचाइजी शोरूम में एरिया रिक्वायर्ड कितना है? 1200 से 1500 स्क्वायर फीट और इन्वेस्टमेंट आती है 30 से 35 लाख रुपए। यहाँ पर भी हमारा प्रॉफिट 40 से 50% है और यहाँ पर भी हमारा प्रॉफिट 40 से 50% है। इसके बारे में डिटेल हम area wise, city wise, zone wise, district wise करते हैं, ठीक है। उसके बाद है Dealership शोरूम। Dealership शोरूम एक छोटा स्मॉल स्केल शोरूम होता है, इसको हम शॉप इन शॉप भी बोलते हैं। शॉप इन शॉप का मतलब है ऑलरेडी आप सेम इंडस्ट्री में, मान लीजिए आपका हार्डवेयर का शोरूम है, या मान लीजिए आपका फर्नीचर का शोरूम है, या मान लीजिए आपका सैनिटरी का शोरूम है, तो आपको लगता है एक add on product modular kitchen, bathroom vanity और वार्डरोब और लगा लेता हूं तो मेरा business और बढ़ जाएगा, नए प्रोडक्ट होंगे तो नए क्लाइंट से डील होना शुरू हो जाएगी, और एग्जिस्टिंग क्लाइंट को भी इन चीज़ों की जरूरत पड़ती है, तो वो उनको हम बोलते हैं डीलरशिप शोरूम, जिसमें एरिया चाहिए 300 से 500 स्क्वायर फीट और इन्वेस्टमेंट आता है 12 से 15 लाख रुपए, और यहाँ पर भी हमारा प्रॉफिट 40 से 50% का मार्जिन होता है। डिफरेंट डिफरेंट स्कीम्स होती है, इसके बारे में हम वन टू वन मीटिंग में डिस्कस करते हैं क्या होता है। तो फ्रेंड्स ये वो इंडस्ट्री है जहां पर आप इन आठों एलिमेंट्स को पाते हैं। अगर आप मॉड्यूलर किचन का business कर रहे हैं तो आपको जीरो स्टॉक मेंटेन करना है, प्री Sales Technique क्योंकि पहले डिजाइनिंग बनती है फिर प्रोडक्ट सेल होता है। हाई प्राइस टिकट, हमारा किचन 2 लाख रुपए से शुरू होता है और 40-50 लाख तक का हम लोग किचन बनाते हैं। पर एक ही बिल्डिंग में मान लो 4 फ्लोर बन रही हैं तो हो गए 4 किचन, 4 चौक 16 वार्डरोब और लगभग 20 वैनिटी। मतलब एक ही बिल्डिंग में 60 लाख से लेकर 80-90 लाख रुपए तक का हम लोग काम करते हैं। ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जहां एक ही प्रोजेक्ट में हमने 5-5 6-6 करोड़ का काम किया हुआ है। पूरा मल्टी स्टोरी टावर बन रहा है और वहां पर हमें पूरा कॉन्ट्रैक्ट मिल गया, तो हमने एक ही डील में करोड़ों का काम किया है। Fine. H N I clients, high ticket price, high profit margin मैंने आपको बताया, और solution of a common problem. Common problem का सोल्यूशन क्या है? हम स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन बनाते हैं तो वुड के जो किचन बनाते हैं ना, लोग बहुत पैसा लगाते हैं अपने घर में, लेकिन उसके बावजूद भी वो सारी चीज़ें खराब हो जाती हैं। दीमक लग जाता है, गल जाता है, सड़ जाता है, क्रैक हो जाता है, सर्दियों के टाइम पर दरवाजे टाइट हो जाते हैं। तो हमने इकोनॉमी की प्रॉब्लम को भी समझा, देश की प्रॉब्लम को भी समझा, लोगों की प्रॉब्लम को भी समझा, क्योंकि जब स्टील प्रोडक्ट लगते हैं तो पेड़ नहीं काटे जाते, लकड़ी का फर्नीचर बनता है तो पेड़ काटे जाते हैं। तो हमने एक इको फ्रेंडली प्रोडक्ट भी डेवलप किया और बार बार किचन इंस्टॉल नहीं करना पड़ता, बार बार रिनोवेट नहीं कराना पड़ता, तो हमने कंज्यूमर की प्रॉब्लम को भी सॉल्व किया और किचन हाइजीनिक भी रहता है। फाइन, हमने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन प्रोवाइड किया, ठीक है। और इस इंडस्ट्री में लो कंपटीशन है, क्यों? क्योंकि stainless steel modular kitchen industry अपने आप में भी एक नई इंडस्ट्री है। और फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी ध्यान रखिए, स्टील इंडस्ट्री एक अकेली ऐसी इंडस्ट्री है जो बहुत तेजी से आगे बढ़ती जा रही है और अगले 10, 20, 30, 40, 50 साल तक भी ये इंडस्ट्री इसी स्पीड से आगे बढ़ती जाएगी। इसीलिए मैं आपको ऑफर करता हूं मेटास लाइफस्टाइल का फ्रेंचाइजी शोरूम, जो आप किसी भी ऑप्शन में ले सकते हैं, चाहे 2000 से 3000 स्क्वायर फीट या 1200 से 1500 स्क्वायर फीट या छोटे स्पेस में 300 से 500 स्क्वायर फीट। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे बड़े बड़े शोरूम सेटअप बने हुए हैं। हमारा डिस्प्ले शोरूम 300 स्क्वायर फीट से लेकर 5000 स्क्वायर फीट तक में बना हुआ है। लेकिन ये डिपेंड करता है कि किस सिटी और किस स्टेट में कितना बड़ा स्पेस चाहिए और कितनी इन्वेस्टमेंट लगेगी। इन्वेस्टमेंट भी वेरी करती है सिटी टू सिटी। अगर आप मेटास लाइफस्टाइल की कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड की फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं और हाईली Profitable Business के साथ जुड़ना चाहते हैं तो बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर आप अभी कॉल करें और फ्रेंचाइजी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन ग्रैब करें। फ्रेंड्स, अगर आपकी सिटी बेहतर होगी, आप काम करने के लिए सक्षम होंगे, तो आपके साथ मिलकर हम भी मेटास ओवरसीज लिमिटेड का ब्रांड मेटास लाइफस्टाइल आपके शहर में आपके साथ शुरू करेंगे। इससे रिलेटेड आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है ना, तो वो प्रश्न आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।